क्या आपने ध्यान दिया है पिछले कुछ वर्ष में फल बेशने का पूरा व्यवसाय मजब विशेश के कबजे में चला गया है। और भावी जी भाई साबों के लिए स्पेशल डिसकाउंट देने वाले। लेकिन क्या आपने कभी जानने का प्रयास किया कि यह सब कैसे हुआ। क्या हिंदू फल बेशने का व्यवसाय नहीं करना चाहते। वास्तव में इसके पीछे एक बहुत बड़ा शडियंत्र है। जबजे की शुरुवात बड़े ही प्यार और भाईचारे के साथ होती है। अतलब होता है और वह हिंदू दुकानदार को कोस्ता हुआ चला जाता है और भाईचान की दुकान से खुशी-खुशी फल खरीद लेता है। कुछ दिन संगर्ष करने के बाद हिंदू फल विक्रेता को अपने दुकान बंद करनी पड़ती है। वह समझ भी नहीं पाता कि उसके साथ क्या खेला हुआ। पड़ोस का विक्रेता नुकसान उठा कर फल कैसे बेच रहा है। जब एक बार उसकी दुकान बंद हो जाती है तो भाईजान के फल फिर से बाजार भाव पर आ जाते हैं। फिर सारे मिलकर हिंदू ग्राहकों को उचे दाम पर लूटते हैं। मंडी में जो सेब 50 रुपए किलो हो फुटकर उसकी कीमत 100-200 रुपए तक कुछ भी हो सकती है। जैसे ही चोटी जगहों पुटकर उन्फल विक्रेता स्थापित हो जाता है, वह बड़ी मंडियों में केवल पुटकर व्यापारी से ही सामान खरीता है। परणाम यह कि मंडी में बैठे ठोक हिंदू वियापारी को भी कारोबार समेट कर कुछ और कामधन न पकड़ना पड़ता है। कभी आपने सोचा कि जब अधिकांश फल और सबजियां हिंदू उगाते हैं, तो फिर उसके वियापारी भी क्यों होते हैं। मंडी में होने वाली मजभी गुटबाजी का अगला शिकार होता है किसान, जिसे अब उपज खरीदने के लिए ब्लैक मेल किया जाता है। मजबूरी में किसानों को अपनी सबजियां सस्ते और ओने पौने दाम पर बीशनी पड़ती हैं। या किसी एक मंडी की कहानी नहीं है, डिल्ली, उत्तरप्रदेश, बिहार और मध्यप्रदेश के कई शहरों में यही हाल है। अधिकतर मंडी समितियों के अध्यक्ष हिंदू हैं, लेकिन वे पैसे या किसी अन्यलालच में चुप हैं। इन मंडियों में मजहबी व्यापारी हिंदूओं को खुले आम दाम बताते हैं, लेकिन पैस को अपने हाथ को तौलिये से चुपा कर या उंगली दबा कर दाम बताते हैं, ताकि बगल में खड़े हिंदू को सही दाम का पता न चल सके। बाजार में किसी भी तरह की एकाधिकार गतिविधी खानून की दुरुष्टी में अपराद है, सरकारों और सरकारी अधिकारियों की नींद जब तूटेगी तब तूटेगी, इसे रोकने के लिए आप अपनी तरफ से शुरुआत आज से ही कर सकते हैं, कोई भी सामान आपके बच्चे भी सुरक्षित रहेंगे।